Hello students, welcome to PVR study. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और सब कुछ अच्छा चल रहा होगा। तो क्लास टेंथ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स में बच्चों आज हम लोग आगे पढ़ेंगे। एक्सरसाइज आपका एक नया होगा जिसका नाम है 5.2, यानी आपका जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन चल रहा है समांतर श्रेणी, उसका आपका एक नया अध्याय होगा आज प्रश्नावली 5.2। जो बच्चे एनसीईआरटी बुक लिए हैं वो पेज नंबर 116 खोल लें, 116, और फर्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं। कह रहा है कि निम्नलिखित सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए, जहां ए पी पर का प्रथम पद ए यानी फर्स्ट पद जो है ए है, सर्वांतर मीन्स कॉमन डिफरेंस इसका डी दिया है और एनवा पद ए एन है। अब देखो यहाँ पर सारणी में कई क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन हम अगर सारी सारणी यहाँ बना देंगे तो हल करने का जगह नहीं बचेगी, इसलिए फर्स्ट को मैंने लिया है, इसका ए एन का वैल्यू हम फाइंड करेंगे, आप देखिएगा। उसके बाद फिर हम इसी आधार पे आगे बढ़ेंगे, दूसरा लिखेंगे, फिर तीसरा लिखेंगे, ऐसे करते जाएंगे। ठीक है, ओके, अंडरस्टैंड, किसी को कोई समस्या नहीं है। चलो तो प्यारे बच्चों, इसके पहले आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा जिसमें हम पढ़ते हैं एनवा पद बराबर ना। चलिए देखिए पहले दिया क्या क्या है भाई, हमें ए दिया है, प्रथम पद दिया है, सर्वांतर डी दिया है, एन का मान दिया है, हमें ए एन निकालना है, है ना। तो ये सूत्र होता है सिंपल सा, ए एन बराबर A plus N minus one into D. इसे याद रखना, ये हर जगह काम आएगा। हमें ए एन का वैल्यू फाइंड करना है, ए का वैल्यू दिया है सेवन प्लस इस वाले एन का मान आठ दिया है, माइनस वन इंटू डी का मान तीन दिया है। हल कर लेना है तो ये सात और प्लस देखो आठ में से एक जाएगा सात आएगा, और सात का तीन में गुणा करोगे इक्कीस आएगा। तो भैया हो सीधा सीधा सा बाबू कितना आ गया ये अट्ठाईस, कितना आ गया अट्ठाईस, यानी हम कह सकते हैं कि जो ए एन आया वो कितना आया ट्वेंटी एट, और यहाँ पर आप ट्वेंटी एट भर दोगे कितना आएगा ट्वेंटी एट। इस तरह से आपका ये पहला हो गया। इसे फटाफट आप लोग नोट कर लो, उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलो अब हम इसको मिटाते हैं। ओके, स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, हटा रहा हूँ मैं इसको। ठीक है, हो गया। चलो तो अब इसका सेकंड पार्ट आ रहा है आपके सामने। आ, इनके देखो मान बदल रहे हैं, ध्यान देना यहाँ से। सेकंड पार्ट आ रहा है आपके सामने। चलो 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 रेडी। सेकंड पार्ट में क्या है बच्चा, जरा ध्यान से गौर फरमाना। इसमें ए का मान माइनस अठारह है, डी का मान निकालना है, एन का मान दस है और ए एन का मान आपकी बार इसमें जीरो दिया है। चलो जल्दी से आप लोग मुझे कोई कमेंट करके बताएं कि इसमें जो डी का मान होगा कितना होगा।
जल्दी से बताओ फटाफट, देर नहीं। हम्म, कोई बताएगा एनीवन? कोई भी? देखो मैं बताता हूँ, यहाँ समझो, फार्मूला तो हमें मिटाना है नहीं, क्योंकि अब इसी सूत्र से ये रामबाण है, इसी में सब कुछ रखेंगे। जो वैल्यू दिया है जो नहीं दिया वो अपने आप छटपटा के निकल के आ जाएगा बाहर। जरा एक बार देखो तो ना प्यार से, ए एन का मान जीरो दिया है रख दो, ए का मान माइनस अठारह दिया है, प्लस एन का मान भैया दिया है अठारह, क्यों अठारह दिया है क्या? नहीं नहीं नहीं, एन का मान दस दिया था, सॉरी ये कितना दिया था दस, अभी मैं सोचा ये भी अठारह वो भी अठारह, नहीं वो दस दिया था, तो ये दस माइनस वन इंटू डी, डी का मान तो हमें पता ही नहीं है। चलो ये जीरो, ये माइनस अठारह, और यहाँ पर ध्यान देना दस में से एक जाएगा नौ आएगा और डी में गुणा हो जाएगा बाबू, तो ये नाइन डी हो जाएगा। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं ना। ये अठारह इधर से जब इधर आएगा, यहाँ माइनस में है इधर प्लस में हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं अठारह बटा नौ बराबर डी। इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होना चाहिए, है ना। Eighteen upon nine equal D. ये क्यों हो गया? क्योंकि नाइन से इधर जब भाग में आएगा ये अठारह, अबे भाई इतना तो तुम समझे रहे हो, लो मैं बता देता हूँ, एक मिनट रुक जा, इधर देखो इधर, चलो इसके बाद यहाँ ऊपर देख लो, लो देखो ये अठारह, समझो समझो समझो, ये जीरो ऐसे रहेगा, ये अठारह इधर साइड माइनस में है, इधर साइड आएगा प्लस में हो जाएगा, बराबर का नाइन डी। इतना किसी को कोई आपत्ति नहीं है। अब देखो बेटा ये अठारह ऐसे रहेगा और ये नौ इधर गुणा में है, इधर आएगा भाग में हो जाएगा बराबर डी, और ये कट जाएगा, यानी दो बराबर डी। कहने का मतलब जो डी का वैल्यू आई वो क्या आया, टू आया। कितना आया, दो आया। हम यहाँ पर दो भर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपके दो पार्ट हो चुके हैं। तीसरे पार्ट की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। ध्यान देना, बहुत ही प्यार से समझना, और जाना तो कहीं नहीं, बिल्कुल कहीं नहीं जाना, एकदम टेंशन फ्री होके पढ़ना। चलो तो ये दो पार्ट आपके हो चुके हैं। देखो भैया इस तरह से आपके जितने भी पार्ट्स हैं सभी आएंगे और उन्हें आप कर लेना। एक स्वर में बोलो कर लोगे कि नहीं। जितने भी हमारे चुल्लू मुल्लू कमेंट कर रहे हैं, मार परेशान है कमेंट में, बेटा थोड़ा धैर्य बना के रखो, पढ़ लो, हाँ? ठीक है। और जो थोड़ा सेटिंग करने आते हैं उनसे तो निवेदन है, हाई स्कूल में हो अभी कुछ काम कर लो लाइफ के लिए, आगे की ज़िंदगी पूरी सेटिंग करना जो तुम करना चाहते हो वही। मेरा मतलब समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ? तुम बड़े समझदार हो, सब समझ गए। चलो इसलिए पढ़ लो, चुपचाप पढ़ लो। माइनस तीन, देखो इसमें ए का मान नहीं दिया तीसरे में, डी का मान माइनस तीन दिया है, एन का मान अठारह दिया है बच्चा, और बबुआ ये पाँच दिया है माइनस में, ये आपका थर्ड पार्ट है। इसमें आपको ए का वैल्यू फाइंड करना है, यानी अगर आपको डी दिया है, एन दिया है और ए एन दिया है तो आपको क्या करना है, ए का मान निकालना है। कैसे आएगा जरा सोच के बताओ। चलो बेटा फटाफट आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। कितना आएगा? देखो ये चुप्पे से सूत्र लगा लो, ए एन बराबर A plus N minus one into D. इसे भूलना नहीं, लाइफ टाइम काम देगा ये, समांतर श्रेणी का कहीं भी क्वेश्चन आएगा। ए एन का मान माइनस पाँच दिया है, ए का मान कुछ नहीं पता हमें तो हम वैसे रख देंगे। एन का मान अठारह है और डी का मान माइनस का तीन है। चलो माइनस का पाँच प्लस, यहाँ ध्यान देना थोड़ा सा, सावधान रहना, अठारह में से एक जाएगा ये सत्रह हो जाएगा, सत्रह का तीन में गुणा करोगे बबुआ तो इक्यावन हो जाएगा, और ये माइनस में है इसलिए ये माइनस का फिफ्टी वन आएगा, यानी पाँच के बाद में बराबर ए और ये प्लस और ये माइनस का फिफ्टी वन। इतना समझ में आया ना, क्योंकि ये सत्रह आएगा, सत्रह का तीन में गुणा करोगे तो इक्यावन माइनस में आएगा। अब नीचे जगह नहीं इसलिए मैं आगे हल करूंगा क्योंकि नीचे छुप जाएगा फिर तुम परेशान होगे। तो ये माइनस का पाँच, समझना यहाँ से, माइनस का पाँच ऐसे रहेगा और ये जब ब्रैकेट खुलेगा तो हमें पता है प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। ये माइनस का इक्यावन जब दूसरी साइड आएगा बबुआ तो ये प्लस हो जाएगा, यानी प्लस का फिफ्टी वन बराबर है। अब देखो ये पाँच इसमें से घटा लो, घटा लो और मुझे बताओ इक्यावन में से पाँच जाएगा कितना आएगा, छियालीस आएगा, वो भी प्लस में आएगा। छियालीस प्लस में आएगा, क्यों आएगा? क्योंकि जो फिफ्टी वन है वो बड़ा है और जो नंबर बड़ा होता है आंसर में वही चिन्ह लगाया जाता है। समझ में आया? यानी आप कह सकते हो कि जो ए का वैल्यू आया है बेटा वो फोर्टी सिक्स आया है। कितना आया? Forty six. लिख लो फटाफट और चलो आगे बढ़ते रहो, बिल्कुल टेंशन मत लेना एक भी पैसे का, तुम केवल कोशिश करते रहना। चलो क्या मैं मिटा सकता हूँ? स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं मिटा दूँ। चलो तो ये तीन हो गए आपके इसमें के तीन पार्ट। आपका रिक्त स्थान भरने वाला था। क्लास टेंथ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं। जो बच्चे इस क्लास को अभी तक लाइक नहीं किए हैं बाबू, अगर लाइक कर दो तो बहुत अच्छी बात है, जिससे कि आप अगली क्लास भी पढ़ पाओ और बिल्कुल फ्री पढ़ पाओ। तो लाइक करना ना भूलें, आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप नहीं करते हैं, चालाकी लगाते हैं, तो अगली क्लास आपको ना मिलेगी, तो फिर हमसे शिकायत नहीं करना। हाँ, आप क्लास को लाइक और शेयर करोगे, हमारी पूरी जिम्मेदारी, आपको घर बैठे फ्री में पढ़ाया जाएगा, आप हाई स्कूल में टॉप करोगे। लेकिन अगर आप इसको नहीं करोगे तो फिर आगे की कहानी अलग है। चलो।
ठीक है, इसमें आपका कुछ लगना है नहीं, बस एक बटन दबाना है चुट्ट से और पुट्ट से उसका रिजल्ट आ जाएगा। चलो अब इसका मान अगर मैं आपसे पूछूं तो बता लोगे ना? हम्म, बता लोगे ना बाबू? चलो सारे मान दिए गए हैं, इस सूत्र में रखना है। थोड़ा सा कैलकुलेशन इसका आसान नहीं है क्योंकि दशमलव में है। आप कहोगे गुरुजी बड़े चालाक निकले आप तो, आ, थोड़ा मुश्किल वाला था तो मुझसे पूछने लगे, आसान वाला था तो खुद कर दे रहे थे। तो चलो मैं इसको भी बता देता हूँ। हाँ, एन की वैल्यू फाइंड करनी है। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ सभी आ जाओ। ए एन का मान 3.6 दिया है, ए का मान माइनस अठारह दशमलव नौ दिया है, एन का मान हमें नहीं पता है और डी का मान दो दशमलव पाँच दिया है। ठीक है, ये तीन दशमलव छः ऐसे ही रहेगा। यहाँ ध्यान देना, इनका इसमें गुणा होगा, आप सबको पता है। हाँ, तो ये इसके बीच में प्लस है बच्चा, देख लो गलत हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे बीच में प्लस का साइन रहेगा। ये थोड़ा सा ज़्यादा ही जल्दी में ज़्यादा सुंदर लिख दिया गया है, थोड़ा सा रुक जाओ, समझो। आ, ए का मान दिया है माइनस अठारह दशमलव नौ, उसके बाद प्लस का साइन है, n minus one into D, D का मान दिया है दो दशमलव पाँच। ठीक है, अब ये माइनस का अठारह दशमलव नौ, अब देखो इनका इसमें गुणा करना है, तो चाहे गुणा करो या ना करो, वैसे ना करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो बड़ा हो जाएगा। तो हम इनका गुणा करेंगे नहीं, तो तुम कहोगे फिर कर क्या रहे हो इसमें, अगली लाइन में कुछ नहीं कर रहे हैं ना, लेकिन मुझे करना चाहिए, कुछ ना कुछ करना चाहिए। वो क्या करना चाहिए आपको पता है? देखो ये जो अठारह दशमलव नौ इधर साइड में माइनस में है ना, इसको दूसरी साइड ले आओ भाई, ये थ्री पॉइंट सिक्स अकेला बचा है बेचारा, इसके साइड ले आओ ना तो ये प्लस हो जाएगा अठारह दशमलव नौ बराबर ये n minus one into two point five. इतने में किसी को कोई आपत्ति नहीं है। देखो ये इधर माइनस में था, इधर आया तो ये प्लस में हो गया। अब इनको क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो भैया जोड़ तो लेबे करोगे तुम कि ना जोड़ लोगे? हम्म, जोड़ लोगे कि नहीं? जरा जोड़ के देखो। नौ छः पंद्रह, पच्चीस लगभग आएगा क्या ये? मुझे लग रहा है ये पच्चीस आएगा, चाहे जोड़ के देख लो तुम, जोड़ के देख लो पच्चीस आएगा। क्यों भाई, सीधी सी बात है, अठारह ये पूरा पूरा तीन ये है, अठारह तीन हो गया इक्कीस, हाँ अठारह तीन इक्कीस हो गया, और नौ छः ये कितना हो गया पंद्रह, बाईस, साढ़े बाईस। हम्म, जोड़ के दिखा दूं एक एक पॉइंट। चलो नौ छः पंद्रह का पाँच हासिल आया एक, और आठ तीन ग्यारह एक बारह का दो हासिल आया एक और एक एक दो, हाँ दशमलव एक अंक पे लग गया। देखो मैं थोड़ा सा यहाँ एक्सप्लेन करना चाहूँगा, साइड में आप देख लो, अठारह दशमलव नौ और ये तीन दशमलव छः, नौ छः पंद्रह पाँच हासिल एक, आठ तीन ग्यारह और एक बारह दो हासिल एक और एक एक दो, यानी ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? नहीं ना भैया? चलो no problem, don't worry, okay चलो ठीक है ठीक है। तो ये हो गया। अब हमें क्या करना है, देखो ये तो जुड़ गया, ये इधर गुणा में है, ये इधर आएगा भाग में हो जाएगा, यानी ये भाग में हो जाएगा तो ये 2.5 इसके जस्ट नीचे आएगा, बराबर एन माइनस वन। अब वन भी उधर से आएगा तो इधर इसी में प्लस हो जाएगा, लेकिन ये दशमलव वाला हिसाब अब तुम्हें हल करना है। अब कहोगे ये दशमलव नई मुसीबत ले आया, हाँ नई मुसीबत तो ले आया। ऊपर भी दशमलव एक अंक पर है, नीचे भी एक अंक पर है। आप सबको पता है पच्चीस का पहाड़ा आता है ना, क्यों भाई पच्चीस का पहाड़ा सबको आता है ना? तो भैया सिंपल सी बात है, पच्चीस दहम्मा होता है दो सौ पचास, पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस होता है। एक एक अंक पर दशमलव है तो हम इसे बिना कुछ करे सिंपल में दशमलव हटा सकते हैं दोनों तरफ से। ये बोलो हटा सकते हैं कि नहीं, क्योंकि एक एक डिजिट पे डेसिमल है, ये कट जाएगा तो ये नौ आएगा। कितना आएगा भाई, नौ आएगा बाबू। तो ये नाइन और उधर वाला वन इधर आएगा तो वन प्लस में हो जाएगा। बात समझ में आई? नाइन प्लस वन, यानी फाइनल में आपको पता हो गया कि एन का मान कितना है, दस। अब मैं क्या जोड़ के रखूं, यहाँ जगह नहीं है। कितना आया एन का मान, दस आया ना। एन का मान कितना आया, दस। देखिए थोड़ा सा कैलकुलेशन इसका लंबा था, बाकी आसान है। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, आगे बढ़ते हैं। सभी प्यारे बच्चों से निवेदन है अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो बाबू। अभी तीन क्वेश्चन और करवाएंगे इस क्लास में, और पूरा एंड तक क्लास को देखना, जाना कहीं नहीं, कहीं नहीं जाना छोड़ के। अगर पढ़ना है तो यार, नहीं तो यूट्यूब बहुत बड़ा है, खोजते रहो, बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। हाँ बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, लेकिन कहीं एक जगह तुम्हें टिकना पड़ेगा अगर बोर्ड में टॉप करना, अच्छे नंबर लाना है तो। ऐसा नहीं है कि तुम आज यहाँ देख रहे हो, कल हुआ देख रहे हो, परसों हुआ देख रहे हो। हाँ किसी के साथ तो वफा करो थोड़ी सी, समझ रहे हो ना। चलो अगले पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। मुझे उम्मीद है कि अगला पार्ट आप लोग कर लेंगे, और हमें लग रहा है ख़त्म भी हो गया, अगला पार्ट है भी नहीं का, एक ही बचा है और इसको मैं बताऊंगा भी नहीं। हाँ कर लोगे ना सभी, जल्दी से बोलो यस।
जल्दी बोलो यस। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे मेरा नाम काहे नहीं ले रहे हो, नाम नहीं लेंगे, किसी का नाम नहीं लेंगे बेटा, पढ़ लो। मुझे सबका कमेंट दिख रहा है लेकिन टाइम वेस्ट होता है। मैं तुम्हारा नाम बोलता हूँ तो इधर हमारा काम पीछे हो जाता है और तुम सोचते हो कि देख नहीं रहे। जो जो हरकत तुम कर रहे हो ना चैटिंग में, मैं सब देख रहा हूँ एक एक, लेकिन अब बोल दूँ, तुम्हारी बेइज्जती कर दूँ, तुम यही चाहते हो का? हाँ, तो ये चैटिंग में गपशप करते हैं, मुझे सब पता रहता है। इसमें ए एन का मान निकाल के मुझे जल्दी से बताओ, हर एक बच्चा बताएगा, तुरंत रेडी हो जाने, कंटा पे कंटा पड़ेगा, जल्दी चलो। हाँ, ये बहुत से बच्चे कमेंट करते रहते हैं, फटाफट इधर उधर किचिर पिचिर करते रहते हैं, जल्दी करो। चलो, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन डन हो गया। सेकेंड क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसको अब मैं मिटा दे रहा हूँ, अब इसको मैं मिटाऊँ। हाँ चलो, सेकेंड क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। बहुत ही प्यार से देखो सेकेंड क्वेश्चन, आ जाओ जल्दी से फटाफट भाई। हाँ, दूसरा प्रश्न की तरफ आगे चलें। देखो दूसरा, आप लोग अगर एनसीईआरटी बुक के लिए हो तो आपको क्लियर हो रहा होगा। हाँ, एनसीईआरटी किताब लिए हो ना भाई? किसके किसके पास में किताब है ये बताओ मुझे, है आप लोग के पास? चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है स्क्रीन पर, आप बहुत ही प्यार से इसे देखो और फिर समझो। कह रहा है कि निम्नलिखित में से आ, सही उत्तर चुनिए और उसका औचित्य दीजिए। तो बहुत आसान है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, एक हमें श्रेणी दी गई है और उसमें क्या करना है हमें इस श्रेणी में आ, इसमें तीसवां पद बताना है। इसका जो तीसवां पद है इसमें से कौन सा सही है वो आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं, डोंट वरी। देखो बेटा क्या करना है, इसमें हमें एक फार्मूला लगाना है सिंपल सा, ए एन बराबर A plus N minus one into D. सारे वैल्यू आपको रख देने हैं, बस हो गया आपका ए एन, मतलब हमें तीसवां पद निकालना है। तो ए एन की जगह पे आप क्या करोगे, ए तीस, हाँ, और ए ए का मान क्या दिया हमें, पहला पद दस दिया है, प्लस एन यानी तीसवां पद, भाई तीसवां पद तो पूछा है ना, इंटू डी, डी का मान देखो इस श्रेणी से तीन आ रहा है, इसे आप रख सकते हो। इस तरह से आप निकालोगे तो दस और ये देखो इसमें से घटाओगे उनतीस आएगा, कितना आएगा उनतीस, उनतीस का तीन में गुणा कर लो, तीन नौ सत्ताईस, तीन दूना सात दो आठ। और देखो बाबू ये घटाने पे क्या आएगा, प्लस में आएगा, और डी का मान यहाँ से ध्यान दो जो आएगा माइनस में आएगा, क्योंकि ये उल्टा श्रेणी घट रही है। इस तरह से आपका ये माइनस का एट्टी सेवन आएगा। फाइनल में आप देखोगे तो माइनस का सतहत्तर आएगा, यानी जो आपका तीसवां पद आया वो कितना आया, माइनस का सेवेंटी सेवन आया। अगर आपसे ऑप्शन सेलेक्ट करने को कहा जाए तो ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हो, इसमें सी वाला ऑप्शन सही है, यानी जो तीसवां पद है इस श्रेणी का वो कितना होगा, माइनस सेवेंटी सेवन होगा, क्योंकि दस के बाद सात फिर चार, ये घटती हुई श्रेणी जा रही, फिर वन आएगा, हाँ फिर माइनस दो आएगा, फिर माइनस, मतलब घटता जा रहा है, तो जो तीसवां पद है माइनस सेवेंटी सेवन होगा। स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, आगे बढ़ते हैं, जल्दी करो, बहुत जल्दी करो, आगे बढ़ें फटाफट, देर नहीं, चलो ओके। इसका जो इसमें सेकेंड पार्ट है वो होमवर्क रहेगा आप लोगों के लिए, आप लोग उसे घर से कर लेना, ठीक है। सेकेंड पार्ट सभी बच्चों के लिए होमवर्क है, घर से कर लेना, किसी को इसमें कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। फर्स्ट पार्ट जैसे मैंने बताया वैसे सेकेंड वाला कर लेना। चलो बहुत जल्दी करो फटाफट बच्चे, लाइक और शेयर करते रहो बाबू, जल्दी जल्दी फटाफट, लापरवाही ना करो लाइक शेयर में, बिल्कुल भी कोताही ना करो, तुरंत फटाफट हर एक बच्चा लाइक कर दे जल्दी से। अगले क्वेश्चन की तरफ बहुत ध्यान से आगे बढ़िए जल्दी से। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, ध्यान दीजिए, बहुत ही गौर से देखिए क्या कह रहा है बाबू ये, जरा समझने की कोशिश करो। क्वेश्चन कह रहा है कि समांतर श्रेणियों में रिक्त स्थानों के पदों को ज्ञात कीजिए, यानी जो ये खाली जगह है इसमें क्या भरना है ये आपको डिसाइड करना है। देखो भाई ये बहुत छोटी सी सारणी है, इसको अगर माइंडली सोचा जाए तो आराम से निकाल सकते हो, लेकिन इसका एक प्रॉपर तरीका होना चाहिए, क्योंकि जब आगे चल के श्रेणी बड़ी हो जाएगी तो फिर आप उसमें ये दिमाग नहीं लगा पाओगे जो मैं अभी बता रहा हूँ। देखो अभी दिमाग कैसे लगाएंगे, क्योंकि ये दो है, ये क्या है छब्बीस है। आप जरा सोचो कि दो और छब्बीस के बीच में कितना गैप है, तो भैया दो और छब्बीस के जो अंतर है वो चौबीस का है। कितने का है बाबू? चौबीस का अंतर है। हमें पता है इनके बीच का कितना का अंतर है, चौबीस का। तो आप ये सोचो कि चौबीस का आधा कितना होगा, चौबीस का आधा कितना होगा, बारह। तो क्या इस पे बारह हो सकता है? जरा सोचो, अगर इस पे बारह लिख देते हैं तो इसका सार्वांतर कितना बनेगा भाई, बारह में से दो जाएगा दस आएगा, लेकिन छब्बीस में से जब बारह घटाओगे तो दस नहीं आएगा, यानी इस पे बारह नहीं हो सकता है। इस पे बारह और प्लस ये पहला वाला पद, इस पे चौदह हो सकता है। आप चौदह लिखो तो चौदह तो ये इसका सही आंसर है, ठीक है। क्यों? क्योंकि चौदह से जब दो घटाओगे तो बारह आएगा, छब्बीस से जब तुम चौदह घटाओगे तब भी बारह आएगा, यानी ये फोर्टीन इसका सही आंसर है। लेकिन ये तरीका तुम्हारे कुछ समझ में नहीं आया होगा, मैंने क्या बताया, क्या लिखा, कैसे किया, तुम्हें समझ में बहुत कम आया होगा ना। तो देखो अब जो तरीका बताऊंगा वो समझ में आएगा, लीगली तरीका जो सिस्टम वाला है। देखो इस श्रेणी में अगर हम मान लें कि हमें फोर्टीन नहीं दिया है, हाँ इसको मिटा देते हैं, अभी इसको नहीं मान रहे हैं कि दिया है, मुझे मिल गया। तो देखो हमें दिया क्या क्या है, हमें प्रथम पद दिया है श्रेणी का, और हमें इसका आ, दूसरा ये तीसरा पद है, ये थ्री दिया है। बोलो भाई दिया है ना बाबू, इतना ही तो दिया है ना।
तो अब हम क्या करेंगे, हमें इसमें डी पता होना चाहिए। सार्वांतर अगर पता हो गया तो हम सारे पद निकाल सकते हैं। तो डी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये फार्मूला लगाएंगे जो बचपन से लगाते आए हैं, ए एन बराबर A plus N minus one into D. यही इकलौता सूत्र है जो हर जगह काम देता है। तो हमें क्या करना है, तीसरा पद दिया है, पहला पद दिया है, तो पहले और तीसरे की सहायता से हम कुछ आगे काम बढ़ाएंगे। तो भैया हमें ए एन दिया है, ए एन का मतलब हम मान लेते हैं कि हमें छब्बीसवां पद दिया है। हाँ, कौन सा दिया है, छब्बीसवां पद। तो ए छब्बीस इसे ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना? नहीं, आ, ये छब्बीसवां पद थोड़ी है, सॉरी तीसरा पद है यार, ये ये तीसरा पद है। तो हम क्या करेंगे, तीसरे पद का जो हमें मान दिया है उसको रख देंगे। हाँ छब्बीस, और ए का मान कितना दिया है दो, और प्लस देखो यन, यन का मान कितना दिया है, यन कौन सा पद है भाई, ये तीसरा पद है ना, इसका मान तो छब्बीस था, मैंने रख दिया, ये तीसरा पद है तो तीन माइनस वन इंटू डी, बस ये हो गया छब्बीस बराबर ये दो और ये प्लस तीन में से एक गया तो दो आएगा, दो डी हो गया। यहाँ से समझो छब्बीस में से दो गया बराबर दो डी, ये चौबीस बराबर क्या हो जाएगा टू डी, यानी यहाँ से जब हम निकालेंगे तो twenty four upon two equal D. Final में हम यहाँ से कह सकते हैं कि डी का मान कितना आया बारह। क्यों भाई बारह ही तो आया ना? हाँ डी का मान बारह आया कि चौदह आया? बारह ही आएगा, चौदह नहीं आएगा। कितना आएगा बारह, ट्वेल्व आया ना। अब अगर डी का मान आ गया, हम लोगों ने सारणी पढ़ा है तो हम बड़े प्यार से अगला निकाल सकते हैं। हमें दूसरा पद निकालना है यानी ए टू। तो दूसरा पद क्या होता है, पहले पद में सार्वांतर जोड़कर दूसरा पद निकालते हैं। श्रेणी में हम लोग यही पढ़े हैं ना, अब तक यही पढ़े हैं। तो चलो भैया निकाल लो। आ, पहला पद दो है, सार्वांतर बारह आया है, फाइनल में ये चौदह हो गया, यानी हमें पता है दूसरा पद कितना आ गया बबुआ, फोर्टीन आ गया। कितना आ गया, वन फोर फोर्टीन। लिख लो जल्दी जल्दी से, आगे बढ़ते रहो। यानी ये कितना आ गया चौदह। अभी मैंने तरीका बताया था, स्क्रीनशॉट ले लो पूरा पूरा क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं, इसका फर्स्ट पार्ट हो गया। बहुत जल्दी आप स्क्रीनशॉट ले लो, तुरंत देर ना करो। हम्म चलें, तुरंत देर ना किया करो, वीडियो को रोक करके लिखो खटाखट दौड़ भाग के। चलो अब देखो इसका सेकंड पार्ट इसमें क्या कह रहा है, मैं पूरा क्वेश्चन नहीं मिटा रहा हूँ, सेकंड पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं दौड़ के। सभी साथी क्लास को लाइक करते जाओ, कमेंट पे ध्यान कम दो, कमेंट में डंडा ना करो, नहीं तो फटाफट ब्लॉक करेंगे एक एक को पकड़ पकड़ के। हाँ, इसलिए कमेंट में चुपचाप पढ़ो और फालतू कमेंट ना करो बेटा, क्योंकि पढ़ाएंगे तो कमेंट नहीं पढ़ पाएंगे उतना ज़्यादा। हाँ, अगर तुम कमेंट ही पढ़ने का शौक है तो पेड वाला कोर्स ज्वाइन कर लो।
तुम्हारा कोई डाउट है तो उसे कमेंट करो, बाद में हम उसे चेक करेंगे और रिप्लाई करेंगे। लेकिन अब सोचो कि पढ़ा रहे हैं तुरंत तुम्हारा कमेंट भी देखे जाए तो सब कुछ ना होगा। चलो इसमें क्या क्या हमें दिया है, देखो दिया है गिवन। देखो बेटा इसमें पहला पद भी नहीं पता हमें, हमें दूसरा पद पता है और चौथा पद पता है। हाँ, ये थोड़ा सा कठिन भरा क्वेश्चन हो जाएगा, लंबा हो जाएगा। हमें पहला पद भी नहीं पता है इसमें, सर्वांतर भी नहीं पता है। चलो ठीक है, फिलहाल अनजान रास्तों पर हम लोग अनजान मुसाफिर हैं, कहीं ना कहीं तो चलेंगे ही, कुछ ना कुछ तो हासिल होगा ही। चलो अब क्या करना है जरा ध्यान से देखना, बहुत ही गौर से समझना। हमें इसमें क्या करना है, हमें इसमें पहला पद प्राप्त करना है, दूसरा पद दिया है, तीसरा प्राप्त करना है। तो बेटा जो जो दिया है उसी के अनुसार आगे बढ़ेंगे। तो हमें पता है ये फार्मूला, हाँ, ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो पहले तो हम दूसरे पद के अकॉर्डिंग चलेंगे, फिर चौथे पद के अकॉर्डिंग। तो दूसरे पद के अकॉर्डिंग चलेंगे तो ए टू बराबर ए, ए का मान हमें पता है नहीं, प्लस एन, एन मतलब दूसरा पद हम ले रहे हैं तो दो रख देंगे एन का मान इंटू डी। समझते चलो। तो ये ए टू बराबर हो जाएगा ए प्लस टू से बन जाएगा वन और डी में मल्टीपल होगा वन डी। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया, ठीक है। कितना हो गया, इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गया ए टू बराबर। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, ए टू का मान कितना है भैया, ए टू का मान तेरह दिया बाबू। तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट लिखने के पहले इसे ऐसे लिखो कि अब इक्वेशन नंबर फर्स्ट हुआ, ठीक है, क्योंकि ए टू का मान तेरह दिया था। इसी आधार पर हम इक्वेशन नंबर सेकंड बनाएंगे, चौथा समीकरण के आधार पर। पहले तो मैं स्टैंडर्ड फार्मूला लिख रहा हूँ अभी, समझो। अब चौथा, ए एन की जगह पे फोर रखेंगे, ए प्लस एन की जगह पर फोर, समझते चलो। ए फोर, भाई ए फोर का मान कितना है, तीन है, क्योंकि चौथा पद तीन दिया है। तो ए प्लस इसमें से घटेगा तो ये डी हो जाएगा तीन डी। ये इक्वेशन नंबर हो गया सेकंड। देखो बच्चा, समीकरण दो और समीकरण एक जो है, इन दोनों को आपस में घटा लेंगे तो हमें डी का मान आ जाएगा। अब हम यहाँ लिख सकते हैं समीकरण दो माइनस समीकरण एक। तो समीकरण दो से समीकरण एक घटा लो तो बाबू देखो दो समीकरण जो है वो कुछ इतना आया है, जो कि तुम्हारे सामने मैं लिख दिया हूँ। समीकरण फर्स्ट ये आया है, इनको आपस में घटा लो, हाँ, आपस में इनको सबट्रैक्ट कर लो फटाफट। देखो सबट्रैक्ट करने के लिए क्या करते हैं, चिन्ह बदल देते हैं। हाँ चिन्ह बदल देते हैं तो ये घट जाएंगे, माइनस का दस आएगा, ये प्लस माइनस कट जाएगा, ये घटेगा तो टू डी आएगा। हाँ यानी यहाँ से जब डी का मान आप निकालोगे तो माइनस का दस बटा दो यानी माइनस का पाँच आएगा। कितना आएगा? माइनस का पाँच। थोड़ा निकाल के देख लो साइड में, ये लो जैसे आ रहा तुम्हें दिख तो रहा है सबको ना। तो ये माइनस का दस बटा दो बराबर डी यानी माइनस का पाँच बराबर डी आएगा। कितना आएगा? माइनस का पाँच बराबर डी, यानी डी का मान क्या आ गया? माइनस पाँच। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? नहीं। चलो अब अगर हमें डी का मान आ गया तो हम ए का मान निकाल सकते हैं। हाँ तीसरा पद चौथा पद सब निकाल सकते हैं। कैसे, जरा यहाँ पे ध्यान दो। जो डी का मान आया है, जैसे हम समीकरण पढ़ते आए उसी के अकॉर्डिंग चलें तो आप लिखो डी का मान समीकरण एक में रखने पर, लिखो डी का मान समीकरण एक में रखने पर, इसे स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो, मैं मिटा रहा हूँ, जल्दी करो, लिख लो फटाफट लिख लो, समझते चलो मेरे साथ साथ में तो आप लिख भी सकते हो। देखो मैंने क्या क्या कैसे कैसे किया तुम्हें पता है, लेकिन जो बीच में पढ़ेगा उसे ना समझ में आएगा। पहले मैंने ये लिखा, फिर मैंने ये लिखा, फिर मैंने ये लिखा, हाँ उसके बाद अब लास्ट में मैं ये जुगाड़ लगा रहा हूँ साइड में जगह बना के ना, तो लिख लिख लियो ना डी का मान समीकरण एक में रखने पर। समीकरण एक ये बना था, ये बना था ना बेटा, तो डी का मान इसमें ला के रख दो, ये प्लस और माइनस का पाँच, तो फाइनल में हो जाएगा तेरह प्लस पाँच बराबर ए, यानी आप कह सकते हो अठारह बराबर ए, यानी जो ए का मान आ गया अठारह आ गया। समीकरण एक में जब हमने डी का मान रख दिया, यानी हम कह सकते हैं इसका मान कितना आ गया अठारह, इसमें कितना आ गया एटीन। लिख लो, कोई अगर डाउट है तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना एक भी पैसे का यार। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये जो आपका पहला पद आ गया, दूसरा आ गया, तीसरा पद तो आप सिंपल तरीके से भी निकाल सकते हो, जैसे अभी तक पढ़ते आए हो भाई तीसरा पद निकालना है। हाँ तो तीसरा पद निकालना है तो क्या होता है, हाँ, दूसरे पद में सर्वांतर जोड़ दो, क्या तीसरा पद आ जाएगा। बहुत ही नॉर्मल है ये। देखिए साथ साथ में लिखते चलिए, जब मैं क्वेश्चन कंप्लीट करता हूँ तब मैं बोलता हूँ कि बेटा स्क्रीनशॉट ले लो या नोट कर लो। और जितने भी बच्चे अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए वो pvr study channel तुरंत सब्सक्राइब कर लें, देर ना करें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो pvr study Facebook page को जरूर फॉलो करें, जिससे कि वो फ्री में घर बैठे पढ़ सकें, निःशुल्क पढ़ सकें। हमारा उद्देश्य है कि जो छात्र फीस डिपॉजिट नहीं कर सकते बड़ी बड़ी कोचिंगों में हज़ारों लाखों में, वो फ्री घर बैठे पढ़ें, अपने सपनों को साकार करें, लेकिन क्लास को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। हाँ चलो तो तीसरा पद निकालना हमें, तो तीसरा पद के लिए हम क्या करते हैं, ए टू प्लस डी कर सकते हैं। दूसरे पद में सर्वांतर जोड़ दें तब भी तीसरा पद आ जाएगा। तो दूसरा पद थर्टीन दिया है, डी का मान माइनस पाँच आया है, सबको पता है, क्यों भाई साहब यही है ना। तो तेरह माइनस पाँच ये बराबर आठ आएगा, ये तीसरा पद है। हाँ कितना आएगा, आठ आएगा। इन्हें चाहो तो ऐसे लिख लो, ए थ्री बराबर कितना आया, आठ, ये आठ, यानी पाँच पाँच सब घट रहे हैं। समझ में आया ना। तो ये आपका पार्ट सेकंड भी कंप्लीट हो गया। आ, इसमें देखो बच्चा पांच पार्ट दिए गए हैं और सब एक से एक दयु के लाल हैं। हाँ एक से एक दयु के लाल हैं जितने पार्ट हैं। तीसरे पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग बहुत तेजी के साथ, ध्यान देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना तुम। चलो थर्ड पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ रहे होंगे। अगर कोई प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट करिए। आ, क्लास ख़त्म होने के बाद हम सारे डाउट क्लियर करेंगे, आप कमेंट करना। लाइव सेशन जब तक है तब तक शांति से पढ़ो, तब तक शांति से पढ़ो। तीसरा पार्ट है पाँच, और यहाँ पर अब ध्यान दो, आ, इसमें क्या करना है हमें भाई साहब, नाइन इंटू वन अपान टू ये दिया है। अब यहाँ पे ज़रा ध्यान दो बेटा, हमें क्या करना है, दूसरा पद भी नहीं पता है, तीसरा भी नहीं पता, पहला पता है और चौथा पता है। तो जो जो पता है वो लिखेंगे, जो लापता है उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे लिखेंगे दिया है, लापता वाला नहीं लिखना, दिया नहीं दिया है, गिवन। ए दिया है और ए फोर दिया है, हाँ ए फोर दिया है। क्या हमें डी दिया है? नहीं दिया है, हमें निकालना है। अब यहाँ से समझना बेटा, जो हमें दिया है उसी को लेकर के हम चलेंगे। तो ए एन बराबर ये सूत्र होता है, तुम सबको पता है, हाँ दुनिया को पता है। तो चौथा पद हमें दिया है तो हम A four equal A plus N का मान फोर रखेंगे इंटू डी, डी का मान हमें पता ही नहीं है, हाँ डी का मान क्या है, लापता है। चलो तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दो, ए का मान भी तो हमें दिया है, पाँच दिया है, ठीक है, और चौथा पद भी तो दिया है ना भैया, चौथा पद भी तो दिया है, ये भी मान रख दो। चलो nine into one upon two, यहाँ से सब कुछ रखने के बाद डी का मान आ जाएगा। देखो ये अठारह बटा दो हो जाएगा बाबू, हाँ नौ दूना अठारह एक उन्नीस, ए चचा इसे नहीं उन्नीस बटा दो होगा, ठीक है।
अब देखो समझो, ये पाँच है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, बराबर इसमें से ये घटेगा तो तीन डी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि चार में से एक जाएगा तो तीन आएगा और तीन का डी में गुणा करेंगे तो तीन डी हो जाएगा। ये पाँच इधर साइड प्लस में था, इधर आ गया माइनस में हो गया। अब ये भिन्न हल करना तो तुम्हें बचपन से आता है। हाँ, उन्नीस से कम उन्नीस, दो पंचे दस, तो ये फाइनल में हो जाएगा उन्नीस माइनस दस बटे दो। अब ये भिन्न अगर कहीं दी होती गधों, ऐसे दिया होता तो क्या तुम इसको ना लगा पाते? मुझे ये बताओ, इसको हल ना कर पाओगे तुम? कर लोगे ना? इसको हल करके बताओ कितना आएगा, जल्दी करो। चलो नौ बटा दो आएगा ना, हल करके बताओ जल्दी से फटाफट, कितना आएगा भाई भाई? हाँ नौ बटा दो आएगा ना, यानी हम कह सकते हैं ये क्या आएगा, नौ बटा दो बराबर तीन डी। अब यहाँ से समझो, यहाँ से थोड़ा सा समझना वाला है, समझो समझो, इधर से डी के साथ जो तीन है गुणा में है, इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो फाइनल में हम कह सकते हैं नौ बटा दो ऐसे रहेगा, इसके नीचे तीन क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, बराबर क्या है डी। इसको हल करना बहुत से बच्चे नहीं जान रहे होंगे कैसे होता है। देखो नौ बटा डी ये पूरा पूरा भिन्न के रूप में है, ये बेचारा अकेले है, इसके नीचे वन छिपा लेते हैं। अब बाहर का बाहर गुणा हो जाता अंदर का अंदर, तो बेटा ये हो जाएगा आपका फाइनल में नौ बटा ये दो गुणा तीन बराबर डी, ये कट जाएगा, यानी तीन बटा दो बराबर डी, यानी डी का मान कितना आया तीन बटा दो, मतलब डेढ़, है ना। डी का वैल्यू कितना आ गया तीन बटा दो। इसमें किसी को कोई प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए, सब कुछ मस्त चल रहा है ना भैया। चलो तो डी का मान आ गया बेटा, अगर हमें प्रथम पद पता है, डी पता है, तो हम दूसरा पद निकाल सकते हैं, इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होना चाहिए। चलो दूसरा पद निकाल लो झट से, स्क्रीनशॉट ले लो पहले, इतना स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया। और जो बच्चे अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करे वो pvr_study तुरंत सब्सक्राइब कर लें और क्लास को लाइक जरूर करें। मैं बार बार बोल रहा हूँ, हजार बार बोल रहा हूँ बेटा, बहुत तकलीफ हो रही है अगर लाइक नहीं कर रहे हो तो। हम्म, और जो जो नहीं कर रहा मुझे पता है, और ये तकलीफ अच्छी नहीं है। हाँ समझ रहे हो ना तुम। चलो तो अब क्या करेंगे हम, डी का मान तीन बटा दो आ गया, वो तुम सबको दिख रहा है, आंखें फाड़ फाड़ के देख लो। हाँ आ रहा है ना। चलो देखो समझो, और क्लास का टाइम इस समय यूट्यूब पर आ, सितंबर 2021 में दोपहर दो बजे से चल रहा है। हाँ सितंबर 2021 में दोपहर दो बजे से क्लास टेंथ का मैथ हो रही है। आ, कुछ भी अपडेट होती है तो आपको सूचित किया जाएगा, नीचे नंबर चल रहा है उस पर कांटेक्ट करना, ठीक है। चलो बेटा दूसरा पद निकालो।
ए प्लस डी, हाँ ए मतलब पहला पद पाँच, डी का मान तीन बटा दो आया है, ये तो तुम्हें जोड़ना आता ही है, इतने बड़े खच्चर तो तुम हो नहीं, तो ये पाँच दूना दस और ये तीन बटा दो, यानी फाइनल में तुम कह सकते हो कि तेरह बटा दो, यानी दूसरा पद कितना आया थर्टीन अपान टू, कितना आया थर्टीन अपान टू, ये कितना आया थर्टीन अपान टू। तीसरा पद निकालोगे कैसे? देखो चचा, तीसरा पद निकालने के लिए तुम दूसरे पद में डी जोड़ सकते हो। हाँ, तो दूसरा पद आया है तेरह बटा दो, इसमें डी जोड़ोगे, डी का मान तीन बटा दो आया है, इस तरह से आपका सोलह बटा दो आएगा, यानी आप कह सकते हो कि आठ आएगा। हाँ, तीसरा पद कितना आएगा, आठ आएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये तीसरा सोल्यूशन भी कंप्लीट हो चुका है, फाइनल हो चुका है, आप लिख लीजिए। इसमें और भी जो पार्ट्स दिए गए हैं, उम्मीद करते हैं इसी तरह से तुम उसे हल कर लोगे, कर लोगे ना। देखो कुछ ना कुछ हाथ पांव मारना पड़ता है, है ना। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। और साथियों, उम्मीद बहुत बड़ी चीज़ होती है बेटा। चलो अगले पार्ट की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं और मुझे लग रहा है कि इसका अगला पार्ट तुम कर लोगे बड़े प्यार से, सभी कर लोगे ना? एक बार बोलो हाँ या नहीं। देखो इसमें पांच पार्ट दिया था बेटा, मैंने तीन करवा दिया है और मुझे उम्मीद है पूरा कि तुम इसके जो बचे हुए दो पार्ट हैं उन्हें इसी तरह से कर लोगे। नहीं कर पाना तो बता दो कि नहीं कर पाएंगे, हाँ कर लोगे ना। आप पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ का एनसीईआरटी मैथमेटिक्स, एनसीईआरटी सिलेबस मतलब जानते हो, national council of educational research and training, national के लेवल का ये सिलेबस है, पाठ्यक्रम है राष्ट्रीय, समझ रहे हो, सबके लिए ये। चलो चौथा क्वेश्चन देखो, 5.2 में बेटा कुल मिला के 20 क्वेश्चन है। इस क्लास में हम चार क्वेश्चन बताएंगे, क्लास एक घंटे ज़्यादा की हो जाएगी इसलिए इसके आगे नहीं चलेगा। पांचवा अगली क्लास से चौथा देखो। चौथा क्या कह रहा है, कह रहा कि एपी, एपी क्या दिया है, तीन आठ तेरह अठारह, तीन आठ तेरह अठारह और डॉट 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 है का कौन सा पद कौन सा पद अठहत्तर है, ये पूछ रहा है। कह रहा है ये जो श्रेणी दी गई है बेटा, इसका कौन सा टर्म्स है जो 78 है। देखो कौन सा टर्म्स का मतलब ये है कि जैसे पहला पद क्या है, तीन है, दूसरा आठ है, तीसरा तेरह है, चौथा अठारह है, यानी ये पद क्या है, बढ़ते जा रहे हैं। अगर इसमें मैं तुमसे पूछूं कि बेटा इस श्रेणी का चौथा पद क्या है, तुम कहोगे अठारह है। मैं पूछूं तीसरा क्या है, तेरह है। उसी तरह से ये पूछ रहा है कौन सा पद अठहत्तर होगा, मतलब ये बढ़ ही रहा है धीरे धीरे। तीन के बाद आठ हो गया, पाँच बढ़ गया, फिर पाँच बढ़ गया, तेरह हो गया, फिर पाँच बढ़ गया, अठारह हो गया, पाँच बढ़ता बढ़ता ये जाएगा, तो कौन सा पद अठहत्तर होगा। जैसे चौथा पद अठारह है, तीसरा पद तेरह है, दूसरा पद आठ है, वैसे कौन सा पद अठहत्तर होगा। तो चलो निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे इसके लिए वही अपना पुराना सूत्र है, हाँ घिसा पिटा। देखो दिया है, प्रथम पद दिया है बेटा, यहाँ पे सार्वांतर भी तुम्हें दिया है, इनको घटाओगे आपस में, घटा के देखो पाँच आएगा। हाँ, और हमें ए एन भी दिया है, क्यों ए एन दिया है, ए एन अठहत्तर है, बस हमें एन निकालना है। एन और ए एन में अंतर है, याद रखना, बहुत आसान है, very simple, this question is very मज़ेदार। हाँ इंग्लिश में ऐसे तो बोलेंगे ना। चलो देखो एकदम मस्त मस्त सवाल है यार, अगर तुम थोड़ा सा भी बुद्धि लगा लो। ये अठहत्तर दिया है, ए का मान तीन दिया है, हाँ ये ही तो हमें निकालना है। अच्छा अच्छा ये लो, ये लो, ये तीन इधर से आया, इधर माइनस में हो गया, एन माइनस वन इंटू पाँच, देखो ये पचहत्तर हो गया, पाँच इधर गुणा में इधर आया भाग में हो गया, एन माइनस वन, ये कट गया बबुआ, पंद्रह हो गया, ये वन इधर माइनस में इधर आया प्लस में हो गया, बराबर एन हो गया, ये दोनों जुड़ गया। हाँ यानी जो सोलहवां पद है वो क्या होगा, अठहत्तर होगा। आंसर कितना हो गया, सिक्सटीन। सभी को बात समझ में आई, हजम हुई? ऐसा तो नहीं किसी को नहीं हजम हो रही। हम्म बेटा एक बार फिर से बोल रहा हूँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तुरंत कर लीजिए।